हलो दोस्तो असलाम अलेकुम नमस्कार अली अजमी बुलोग चैनल में स्वागत है एक नहीं जानकारी के साथ दोस्तो रोज तो मैं डिरावर के बारे में बताता हूँ और बताते रहता भी हूँ और बताऊंगा भी आज जो है मजरे के बारे में बताने जा रहा हूँ जो कि इस टैम पे मजरे में बहुत ज्यादा काम है खजूर रेडी हो गई है आधी कच्ची आधी पक्की खजूर रेडी हो चुकी है और कुछ जगा खजूर एकदम रेडी हो गई है तो दोस्तो मजरे वाले बीच में कह रहते कि गरम नहीं पल रहा है और खजूर बली नहीं हो रही है और जो है अच्छी नहीं हो रही है और बदाम नहीं बल रहा है गरमी की वज़ा से यही सब बात करते थे अभी इस टैम पे इतनी तगड़ी गरमी हो गई है कि अभी वही मजरे वाले कह रहे हैं कि बहुत गरम पल रहा है चेहरा काला हो गया है और जो है गर्मी की कोई इम्तिया नहीं रहे गई है और अभी ये गर्मी कम से कम एक महिना इसे ही और रहेगी और उनके जो है कपले भीग जाते हैं अगर गार दिया जाए तो एक गिलास पानी कपले से निकलेगा अभी मुझे टाइम नहीं मिलना है मजरे में जाने के लिए नहीं तो मैं जाके डारेक जो है मजरे में और आप लोग से मजरे वाले से बात कराता उनकी परिशानी पूझता उनकी परिशानी को आपके सामने लाता गर्मी के हिसाब से तो मैं हर बार बोलता हूँ कि डराइबर बहुत दिक्कत में है लेकिन गरमी की हिसाब से डराइबर बहुत अच्छे में है कम से कम घर से निकले अपने गाली में आये गाली स्टार्ट किये, एसी चालू किये पाँच मिनदे बाद गाली जो थंदी हो गई जहाँ जाना अपने ठंडे ठंडे एसी में जाते हैं इस लियाजा से इस नजरिये से डिराइबर इस मामिले में अच्छे हैं बाकी गर्मी तो यहाँ इस कदर रहती है कि अगर रोड के उपर जो नरी जिसको बोलते हैं मक्का अगर उसका दाना रख दिया जाए तो अपने आप लावा तैयार हो जाएगा वेगर कुछ करे गर्म की वज़े से वो लावा रेडी हो जाएगा दोस्तों आप लोग से बार बार यही कहता हूँ कि आप लोग जो है हमारी वीडियो को यह जानकारी वीडियो को लास तक देखती है कुछ हासिल करिए आप लोग को कुछ देना चाहता हूँ आप लोग ले नहीं रहे हैं जानकारी दे रहा हूं आप लोग ले नहीं पा रहे हैं न ले रहे हैं इल्म दे रहा हूं फिरी में सिर्फ अंगली रखके लाइक करना है और सक्राइब कर देना है और कमेंड कर देना है फिरी में काम हो रहा है फिरी में जानकारी मिलने ही फिर भी आप लोग नहीं करते हैं बैरा आप लोग की मर्जी मैं इसी तरह हिम्मत नहीं हारूंगा और आप लोग के सामने कोई कहानी, कोई driver के बारे में जानकारी, कोई मजरे के बारे में जानकारी देता ही रहूंगा किसी दिन आप लोग का कोई वीडियो पसंद आ गया, हो सकता है हर वीडियो नहीं पसंद आता हो कोई वीडियो पसंद आए, तो आप लोग उस पे ध्यान दे दें, तो हो सकता है कि कुछ, जिस दिन मैं फेमस हो गया उस दिन बहुत बड़ी आप लोग को कहानी एक बताऊंगा अपने बारे में, और न्यूज में भी बताऊंगा तो दोस्तों मेरा कहने का यही मतलब था, कि आप लोग जो है वीडियो ज़्यादा ज़्यादा देखिए, सेर करिए, सक्राइब करिए, कमेंट करिए, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, इंशालला जै हिन, जै भारत, मिलते हैं इंगली वीडियो में कोई कहानी या कोई डिराइबर के बारे में जानकारी के साथ, ठीक है दोस्तों